यग्ण्यार्था कर्मनोन यत्र लूकुयम कर्मबंधनः तदर्थम कर्मकौन्तेया मुक्तसंगह समाचरः इस श्लोक में कृष्ण पूरे समाज की भलाई वाले कर्म को समझा रहे हैं यग्य वो होता है जिसमें सब शामिल होते हैं कृष्ण कहते हैं यग्य के लिए किये जाने वाले कर्मों से ही ये मनुष्य समुदाय कर्मों से बंधता है इसलिए है अरजुन तो इच्छाओं को छोड़कर उस यग्य के लिए ही भली भाती कर्तव्य कर्म कर यग अरथात समाज और प्रजा की भलाई के लिए किया गया निस्वार्थ काम हम को भी अपने करतवियों को यग समझ ऐसे कामों में अपना योगदान देना चाहिए जिससे समाज का भला हो अगर हम सब अपने काम को यग समझ उससे सम्मान पूरवक करें तो सब का भला होगा इसे ही आप निर्धारित कर्म भी मानिये